हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके इस फ्री ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है lets study india. तो आज हम bacteria के बारे में स्टार्ट करेंगे टॉपिक को और bacteria के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। ये सेमेस्टर फर्स्ट की यूनिट एट का टॉपिक है introduction to bacteria. Pathogenic bacteria के बारे में हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं, उसकी मॉर्फोलॉजी, उसका क्लासिफिकेशन और कौन-कौन से bacteria कौन-कौन से डिजीज़ कॉज करते हैं वो हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपका टॉपिक bacteria. Bacteria कैसी होती है? तो अलग-अलग शेप की होती है, कोई रॉड शेप्ड होती है और कोई कॉमा शेप्ड होती है, कोई स्पाइरल शेप्ड होती है, कोई स्टॉक शेप्ड होती है, बहुत सारे शेप्स की bacteria होती है। बट मोस्ट कॉमनली जो bacteria होती हैं वो ज़्यादातर रॉड शेप की होती हैं, जिसकी वजह से इनका नाम भी bacteria रखा गया, जिसका मतलब होता है लिटिल रॉड्स। ये कैसे, ये ई कोलाई का स्ट्रक्चर है जो कि हमारे इंटेस्टाइन में रहती है, वो इस कुछ इस तरीके की होती हैं। और bacteria कैसे होते हैं? कॉस्मोपॉलिटन, मतलब हर जगह पाए जाते हैं, चाहे ये आसमान में देख लें आप या ज़मीन पे, मिट्टी में, मिट्टी के अंदर या गर्म जगहों पे, ठंडी जगहों पे, एसिडिक हो या बेसिक नेचर हो, पानी में हो या कहीं पे भी हो, ये हर जगह पाए जाते हैं। यानी कि जैसे भगवान को कहते हैं कि कॉस्मोपॉलिटन हर जगह है, वैसे ही ये भी हर जगह मौजूद हैं bacteria आपके। फिर इनका स्ट्रक्चर अलग-अलग होता है, जिसके बेसिस पे ये कई शेप्स में के, इसके शेप के बेसिस पे ये कई फॉर्म्स में डिवाइडेड हैं। तो bacteria के अगर हम जनरल, अ, बात करते हैं कि क्या इनके, अ, इन, इसका नाम कहाँ से आया, तो ये एक ग्रीक वर्ड से आया था। ग्रीक वर्ड क्या, बेसिली। तो ग्रीक वर्ड है, इसका नाम बेसिली भी रखा गया है। रॉड शेप bacteria को बेसिली बोलते हैं। ये बैक्टीरियम वर्ड से आया था, जिसका मतलब होता है लिटिल रॉड, छोटी-छोटी रॉड की तरह इनका स्ट्रक्चर होता है, रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है ना, तो इसीलिए इसका नाम पड़ गया लिटिल रॉड्स, यानी कि bacterium. Then bacteria are unicellular. कैसे होते हैं? यूनिसेलुलर, यानी कि एक सेल के बने होते हैं, एक सेल के बने हैं, उसी के अंदर सारा काम हो रहा है। और ये क्या होते हैं? प्रोकैरियोटिक। अभी तक जितने ऑर्गेनिज्म्स थे हमने पढ़ा कि यूकैरियोटिक थे, ये क्या है? प्रोकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक कहने का मतलब है कि इनके अंदर जो न्यूक्लियस है वो वेल डिफाइंड एक जगह पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर नहीं प्रेजेंट है, तो न्यूक्लियो-, न्यूक्लियोइड बोलते हैं उसको, मतलब स्पेसिफिक डीएनए एक जगह पे नहीं प्रेजेंट होकर के फैला रहता है सेल के अंदर, इसी रीजन को न्यूक्लियोइड बोलते हैं। प्रोकैरियोटिक है यानी कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियोलस, उसके अंदर, अ, न्यूक्लियोलस नहीं है न्यूक्लियस के अंदर, और न्यूक्लियोलर मेम्ब्रेन नहीं प्रेजेंट है न्यूक्लियस के बाहर। दे आर नॉन क्लोरोफिलस, ये इसके अंदर क्लोरोफिल नहीं होता, अनलाइक प्लांट्स, जैसे प्लांट की तरह इनके अंदर क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है। ये अपना खाना खुद से बना सकते हैं पर। तो यहाँ पे क्लोरोफिल नहीं है तो अपना खाना कैसे बनाएंगे? तो केमिकल्स की मदद से ये क्या करते हैं, अपना खाना प्रिपेयर करते हैं। इसके बेसिस पे ये दो टाइप में डिवाइडेड होते हैं, एक होते हैं एरोबिक और एक होते हैं एनारोबिक बैक्टीरियाज। तो जो जहाँ सांस ले सकता है वहाँ पे ये क्या करते हैं, उस तरीके से ये क्लासिफाइड होते हैं। और यहाँ पे ये एनारोबिक तरीके से रेस्पिरेशन करते हैं और एरोबिक यानी एरोबिक मतलब ऑक्सीजन की प्रेजेंस, एरोबिक मतलब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रेस्पिरेशन कर रहे हैं और एनारोबिक मतलब ऑक्सीजन के एब्सेंस में रेस्पिरेशन कर रहे हैं। और अगर हम बात करते हैं फोटोसिंथेसिस की, तो फोटोसिंथेसिस यहाँ पे क्लोरोफिल की मदद से ना होकर के एनारोबिक वे से होता है, यानी कि एनारोबिक फोटोसिंथेसिस करते हैं ये। फोटोसिंथेसिस के लिए यहाँ पे ऑक्सीजन और वाटर की ज़रूरत नहीं है। इनको क्या चाहिए, वाटर की जगह ये किसका यूज़ करते हैं, हाइड्रोजन सल्फाइड का। इसकी मदद से ये वाटर की जगह एच टू एस को यूज़ करके अपना खाना इनऑर्गेनिक मटेरियल के साथ प्रिपेयर कर लेते हैं और फूड अपना प्रिपेयर कर लेते हैं। अगर इनको खाना नहीं मिलता है, हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन से नहीं जी पाते हैं, अगर कुछ bacteria के अंदर ये भी क्षमता है कि वो अपना खाना खुद से बना लेते हैं by the chemicals they have. Then ये हेटेरोट्रॉफिक होते हैं, मोस्टली ये खाना क्या होते हैं, दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंड करते हैं अपने खाने के लिए, दूसरों को मार करके खाते हैं, हेटेरोट्रॉफिक होते हैं। देन जो ब्रांच होती है इसकी जिसमें bacteria को पढ़ते हैं उसको बोलते हैं बैक्टीरियोलॉजी, और जिसमें जिस ब्रांच में इसको पढ़ा जाता है उसको बोलते हैं बैक्टीरियोलॉजी। और जिस, जो इसके एक्सपर्ट्स होते हैं जो bacteria की स्टडी करते हैं, जो इसकी मॉर्फोलॉजी, जेनेटिक्स और सारे, सारे इसकी साइटोलॉजी के बारे में स्टडी करते हैं, उनको बैक्टीरियोलॉजिस्ट बोलते हैं, उन साइंटिस्ट को बैक्टीरियोलॉजिस्ट बोलते हैं। तो ये रहा कुछ इसका इंट्रोडक्शन। देन हम मूव करेंगे इसकी हिस्ट्री के बारे में कि ये bacteria टर्म आया कहाँ से, किसने दिया, इसकी डिस्कवरी किसने दी, कि इसका नाम किसने दिया था। तो bacteria को सबसे पहले एंटनी ल्यूवेनहॉक ने खोजा था, यानी कि इन्होंने बताया था कि ये bacteria ऐसी होती है। इन्होंने खुद से एक माइक्रोस्कोप बनाया था जिसके अंदर इन्होंने अपने सलाइवा में से अपने सलाइवा में वाटर डाल करके उसकी स्टडी की और देखा कि bacteria ऐसे होते हैं, माइक्रोस्कोप के अंदर इनको दिखा, और इन्होंने अभी उसका नाम नहीं दिया था। 1683 में जब इन्होंने ल्यूवेनहॉक ने इनका नाम, इसका नाम नहीं दिया था, इन्होंने कहा था एक ऐसा क्रिएचर है जो बहुत ही सूक्ष्म होता है, छोटा होता है, ऑल्दो ये वायरसेस से तो बड़ा होता है लेकिन वायरसेस से के बाद इसके बाद खोजे गए थे। तो उस समय सबसे छोटा जो था ये bacteria ही खोजा गया था। तो ल्यूवेनहॉक ने बोला कि सब कुछ छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स हैं जो रॉड शेप की तरह हैं और मूव कर रहे हैं, यानी कि वो लिविंग है। तो ये बाद में इसको क्लासिफाइड किया गया आगे मोनेरा किंगडम के अंदर। देन हम पढ़ते हैं कि मुलर, मुलर नाम के जो साइंटिस्ट थे ऑटो फ्रेडरिक मुलर, इन्होंने 1773 में एक टर्म कॉइन किया बैसिली। बैसिली मतलब होता है रॉड शेप bacteria, ज़्यादातर bacteria रॉड शेप्ड ही होते हैं, तो इन्होंने ये टर्म दे दिया था बैसिली। तब इन्होंने बाकी शेप के bacteria नहीं रिकॉग्नाइज की थी। बाद में ये पता चला कि अलग-अलग तरीके की bacteria, अलग-अलग शेप की bacteria होती है। कोकस सर्कल होती है, विब्रियो मतलब कॉमा शेप्ड होती है, कोई फिलामेंटस होती है, किसी में स्टॉक्स होते हैं, अलग-अलग तरीके की bacteria होती है। तो बाद में एक साइंटिस्ट आए जिनका नाम था, जो कि फ्रेंच इन्वेस्टिगेटर थे, यहाँ फ्रेंच के थे, ये फ्रांस के थे, डेविन, तो ये क्या थे, इन्होंने कैशमीर डेविन ने ये बताया कि ये जो bacteria है इनका नाम इन्होंने ही ये नाम दिया, the term coined by the term bacteria was coined by him. तो इन्होंने ये bacteria टर्म कॉइन किया जिसका मतलब होता है लिटिल रॉड्स। इसका मतलब भी लिटिल रॉड्स होता है, बट इसके अंदर सारे ग्रुप ऑफ bacteria आ जाते हैं। फिर आता है कि ये जो नेम ए 1838 में, यानी कि 1850 के पहले, इनके पहले ही एरनबर्ग ने ये जो है बैसिली जो नाम था उस पर इन्होंने कह दिया था कि ये अलग ग्रुप ऑफ एनिमल्स हैं, ऐसे बाकी एनिमल्स नहीं होते, तो इनको हम अलग तरीके से क्लासीफाई करेंगे, ये bacteria जो है अलग जीनस ही है एक। तो एरनबर्ग ने ये कह दिया था कि इसको एक अलग किंगडम में हम एक अलग क्लासिफिकेशन देंगे, अलग जीनस से बिलोंग करते हैं bacteria, इनका क्लासिफिकेशन अलग करेंगे। इस तरीके से इसकी हिस्ट्री खत्म होती है। यानी कि ये कुछ नाम से आपको याद रखने हैं कि एंटनी ल्यूवेनहॉक जो है अक्सर करके पूछ देता है कि किसने bacteria की डिस्कवरी की और bacteria का नाम किसने दिया था, तो डेवाइन ने, और बैसिली नाम किसने दिया था, तो मुलर ने ये नाम दिया था बैसिली। देन हम पढ़ते हैं कि what is its general character. Bacteria के जनरल कैरेक्टर क्या है, तो जनरल कैरेक्टर में हमने पढ़ लिया कि ये क्या है, माइक्रोस्कोपिक है, बहुत ही सूक्ष्म है, इसके क्या है, न्यूक्लियस वेल डिफाइंड नहीं है, प्रोकैरियोटिक है, यूनिसेलुलर है, एक सेल का बना होता है, इसके बाहर फ्लैजिला प्रेजेंट होते हैं, फॉर द लोकोमोशन के लिए फ्लैजिला प्रेजेंट होता है, इंट्रासेलुलर डाइजेशन होता है, सेल डाइजेशन सेल के अंदर होता है, बॉडी के इनसाइड होता है, जब ज़रूरत पड़ती है तो ये अपना खाना खुद भी बना लेते हैं। कुछ bacteria ही ऐसा कर सकते हैं कि अपना खाना केमिकल्स की मदद से एच टू एस वाटर की जगह एच टू एस यूज़ करके अपना खाना खुद से प्रिपेयर कर लेते हैं। और क्या है, ये हर जगह पाए जाते हैं, जैसे कि मैंने बताया कॉस्मोपॉलिटन है, एसिडिक इन्वायरमेंट हो, बेसिक इन्वायरमेंट हो, गर्म जगह हो बहुत, जहाँ क्या वॉल्केनो के पास भी ये पाए जा रहे हैं, आइस है, ग्लेशियर्स है, वहाँ पे भी पाए जा रहे हैं, हर जगह पाए जा रहे हैं। तो एक bacteria है थर्मोफिलस एक्वाटिकस जो टैग पॉलीमरेज बनाने के भी काम आता है। हमने पीसीआर में, आप पढ़ोगे आगे, आगे पढ़ोगे थर्ड सेमेस्टर में कि पीसीआर में इसको क्या करते हैं, यूज़ करते हैं इसी थर्मस एक्वाटिकस का। ये बहुत ही हाई टेम्परेचर टॉलरेट करते हैं थर्मस एक्वाटिकस, क्योंकि मैंने इटैलिक कर दिया है और आप लोगों को, आप इटैलिक कर नहीं पाओगे तो आपको सेपरेटली जीनस और स्पीशीज़ को सेपरेटली अंडरलाइन करके लिखना होगा। और हमेशा याद रखते हैं ये कैपिटल और स्पीशीज़ का पहला वर्ड स्मॉल होता है। तो थर्मस एक्वाटिकस नामक एक bacteria है जो 90 डिग्री के भी ऊपर टेम्परेचर पे पाई गई है, तो हाई टेम्परेचर टॉलरेंस भी ये bacteria रखते हैं, हर जगह पाए जाते हैं इसलिए। और कोई ऐसा जानवर ज़्यादा देखने को नहीं मिलता जो इतना हाई टेम्परेचर टॉलरेट कर सके और लिविंग कंडीशन में अपना सारा मेटाबॉलिक फंक्शन कर सके साइटोप्लाज्म के अंदर। जैसे वायरसेस हैं वो भी हर जगह पाए जा रहे हैं, बट वायरस के अंदर ये कैपेसिटी नहीं होती है, इनर्ट रहते हैं ना, बाहर बॉडी के बाहर रहते हैं अगर वायरसेस, तो वो इनर्ट स्टेट में रहते हैं, यानी कि कोई उसके अंदर मेटाबॉलिक साइकिल नहीं, कुछ भी अंदर काम नहीं कर रहा है, वो मरे पड़े रहते हैं जब तक वो किसी लिविंग के अंदर नहीं चले जाते।
यहाँ पे bacteria के केस में ऐसा नहीं है। फिर उसके बाद ये पैरासिटिक होते हैं, सैप्रोफिटिक होते हैं। पैरासिटिक मतलब किसी जानवर के अंदर रहते हैं, किसी भी वर्टिब्रेट के अंदर रह सकते हैं। हर जगह बॉडी के हर पार्ट में कोई ना कोई bacteria आपको मिल ही जाएगा। एक ग्राम, एक ग्राम bacteria के अंदर मिलियंस और एक ग्राम सॉइल के अंदर मिलियंस ऑफ bacteria आपको देखने को मिल सकते हैं। एक ग्राम वाटर की भी बात करते हैं तो उसमें भी मिलियंस ऑफ bacteria आपको देखने को मिल जाएंगे। बहुत ज़्यादा, ये बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट में पाए जाते हैं। ऑल्दो ये बहुत ही छोटे होते हैं इसलिए हमको नेकेड आई से विजिबल नहीं होते हैं। Then इनकी जो, अ, डायमीटर की बात कर लेते हैं हम, तो डायमीटर और रेंज इनकी क्या है, तो क्योंकि ये माइक्रॉन मीटर के होते हैं इसीलिए क्या है, माइक्रोस्कोपिक है। तो 0.2 से लेकर के 1.5 माइक्रॉन मीटर इन क्या होते हैं length, uh, in diameter and 20 to 100 micron metre in क्या होते हैं लेंथ। Then इसका एवरेज अगर हम देखते हैं तो एक, एक ग्राम सॉइल में 40 मिलियन ऑफ bacteria पाई जा सकती हैं। अलग-अलग वैरायटी के bacteria पाई जा सकती हैं। जो भी बच्चा उसमें खेल रहा है उसके थ्रू वो bacteria पेट में आ जाती हैं। और मोस्ट कॉमन एग्जांपल आपको पता है कि गुड bacteria भी होती है, बैड bacteria भी होती है। तो गट के लिए एक अच्छी bacteria हमारे गट में रहती है, ई कोलाई, इस्चीरिया कोलाई, तो वो अच्छी bacteria हमारे गट में पाई जाती है। इसके बाद हम पढ़ेंगे कि क्या इसकी मॉर्फोलॉजी है, यानी कि इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, bacteria दिखता कैसा है, इसके अंदर जो जो साइटोप्लाज्म है या सेल वॉल है या सेल मेम्ब्रेन है, क्या है इसके अंदर, और इसके फंक्शन हम पढ़ेंगे कि क्यों है ये और क्या काम करता है। तो सबसे पहले एक कैप्सूल की लेयर bacteria के ऊपर प्रेजेंट होती है। तो this is the capsule. Capsule या ये ग्रीन कलर का, इसके ऊपर क्या है, एक फ्लैजिला प्रेजेंट है। फ्लैजिला इसके लोकोमोशन में हेल्प करता है। किसी bacteria में एक फ्लैजिला होती है, किसी में दो फ्लैजिला होती है, इसके मूव करने के लिए हेल्प करती है। इसके ऊपर एक छोटे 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 कई सारे स्ट्रक्चर देखने को मिल रहे हैं। तो ये फ्लैजिला नहीं है, ये क्या है, इसको बोलते हैं पिलस या पिलाई। ये क्या करते हैं, एडहेशन के काम आते हैं। मतलब जिस सरफेस से ये चिपक रहे हैं, किसी होस्ट से चिपक रहे हैं या फिर किसी भी, अ, दूसरे bacteria से चिपक रहे हैं, तो उसके लिए पाइलस यूज होता है। अभी उसके बाद ये कैप्सूल की कवरिंग होती है। उसके बाद इसके अंदर होता है सेल वॉल। सेल वॉल जैसे कि प्लांट में सेल वॉल होती है, एनिमल में सेल वॉल नहीं होती है। क्योंकि इसके अंदर सेल वॉल थी तो इसको प्लांट के अंदर क्लासीफाई करने की कोशिश की गई। Then फिर ये देखे कि ये तो मूव कर रहा है तो बोले कि ये एनिमल है। फिर एट लास्ट इसको अलग क्लासीफाई कर दिया गया मोनेरा किंगडम के अंदर। तो इनके अंदर जो सेल वॉल होती है, सेल वॉल जो होती है वो ग्लाइकोपेप्टीन, अ, ग्लाइकोपेप्टाइड की बनी होती है। ग्लाइको मतलब क्या, शुगर, और पेप्टाइड बॉन्ड इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, यानी ग्लाइकोपेप्टाइड की बनी होती है सेल वॉल। इसके अंदर होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। अब प्लाज्मा मेम्ब्रेन है तो सेमी परमिएबल होगा, मतलब ये अलाउ करेगा कि कुछ भी अंदर आएगा या नहीं आएगा। तो ये सेमी परमिएबल जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो क्या करती है, एक कवरिंग की तरह, एक प्रोटेक्शन की तरह काम करती है कि ये अलाउ करती है, गेट बैरियर की तरह काम करती है कि किसको अंदर जाने देना है, किसको अंदर नहीं जाने देना है। Then inside cytoplasm present होता है, पूरा अंदर एक लिक्विड फ्लूइड प्रेजेंट होता है, इसको साइटोप्लाज्म कहते हैं, जिसके अंदर जो हमारा डीएनए है वो प्रेजेंट होता है, यानी कि डीएनए bacteria के अंदर जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है। ये हमारा क्या है, डीएनए। देन हम देखते हैं कि एक फिक्स इसके अंदर न्यूक्लियस नहीं है, ये जो साइटोप्लाज्म में है एक जगह पड़ा हुआ है रीजन में डीएनए, इसी रीजन को जहाँ पे ये डीएनए प्रेजेंट होता है इसी को बोलते हैं न्यूक्लियोइड। देन अगर हम इसकी स्टडी को अगर और वास्ट करके हम देखते हैं इस सेक्शन को, तो ट्रांसवर्स सेक्शन अगर हम इसका काटते हैं और देखते हैं bacteria को, तो इसके अंदर हम देखते हैं कि ये जो बाहर पर्पल कलर का लेयर है इसको क्या बोल रहे हैं, इसकी कैप्सूल। इसके अंदर जो येलो कलर की लेयर है उसी को बोल रहे हैं सेल वॉल। सेल वॉल क्या करती है, इसको बाहर से प्रोटेक्शन या रिजिडिटी देती है ताकि इसका शेप चेंज ना हो। कैप्सूल इसको इसके प्रोटेक्शन का काम करती है ताकि एंटीबायोटिक से इसको बचा सके। अब ये ग्राम पॉजिटिव है कि ग्राम निगेटिव है, अगर ग्राम पॉजिटिव bacteria है तब तो उस पर क्या हो जाएगा, इसकी लेयर उतनी टफ नहीं रहती है कि ये अब उसको प्रोटेक्ट कर सके। बट ग्राम निगेटिव bacteria जो होते हैं वो एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस होते हैं, रेसिस्टेंट होते हैं, मतलब कि वो रेसिस्टेंस शो करते हैं एंटीबायोटिक से, जल्दी मरते नहीं है ग्राम निगेटिव bacteria. एक बार अंदर बॉडी के घुस गए तो उनको कितने भी दवाई देते रहो तो जल्दी इनका जो सेल वॉल है, कैप्सूल है जो, वो जल्दी डिस्ट्रॉय नहीं होता है, क्योंकि थिक लेयर, मतलब इसकी जो कैप्सूल की ऐसी कवरिंग होती है जो इसको डिजॉल्व नहीं होने देती है जल्दी, और इसको शेप चेंज करने, मतलब इसकी जो कैप्सूल होती है उसको प्रोटेक्ट करके रखती है। देन इसके अंदर जो साइटोप्लाज्म होता है, साइटोप्लाज्म के अंदर जो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स हैं वो एग्जैक्टली प्रेजेंट नहीं होते हैं, मतलब membrane bound organelles are absent, और न्यूक्लियस की जगह न्यूक्लियोइड, एक जगह न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। देन हम पिलाई की बात करते हैं तो ये बड़े बड़े दो स्ट्रक्चर हैं, उसको तो हम फ्लैजिला बोल रहे हैं जो मूवमेंट में हेल्प कर रहे हैं या लोकोमोशन में हेल्प कर रहे हैं, इस bacteria को पूरा एक जगह से दूसरे जगह ले जाने का काम करा रहे हैं। बट ये जो छोटे छोटे स्ट्रक्चर हैं जो फ्लैजिला के कंपेरिजन में छोटे होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, वो इसको हम बोलते हैं पिलाई। ये जो पिलाई होती है दो तरीके की होती है, एक होती है नॉर्मल पिलाई जो किसी भी सरफेस से एडहेशन का काम करती है, चिपकने का काम कराती है bacteria को, चाहे वो क्या कोई आ, कोई एनिमल हो, चाहे कोई क्या हो, कोई सरफेस हो, उससे चिपकने का काम कराती है। और अगर हम एक एक पिलाई एक पिलस होती है या पिलाई होती है कौन सी, सेक्सुअल पिलाई, जो कि एफ एफ पिलाई के नाम से भी जानते हैं, वो हेल्प करती है इन द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन यानी मेटिंग के। तो एक bacteria दूसरे bacteria को उससे क्या करता है, कॉन्जुगेशन करने में हेल्प करता है, और इस एक जेनेटिक मटेरियल दूसरे जेनेटिक मटेरियल में पास होता है, और फिर क्या होता है आगे इसकी जनरेशन इस मल्टीप्लिकेशन या डिवाइड करती है, इनका जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज होता है इस पिलाई की वजह से, इसलिए एफ पिलाई भी इसको बोलते हैं, दूसरे bacteria को होल्ड करने के काम आता है इस तरीके से। फिर इसके अंदर राइबोसोम्स होते हैं, तो ये राइबोसोम्स राइबोसोम सर्कल सर्कल यहाँ पे जो प्रेजेंट है गोल गोल, वो क्या है, ये है हमारे राइबोसोम्स।
राइबोसोम्स जो हैं वो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एक जगह पे क्या है, इकट्ठे हैं, कोई एक किसी भी एक जगह है ऐसे फैले नहीं हुए हैं। ऐसे राइबोसोम्स यहाँ पे हैं तो यहाँ पे भी ऐसे इकट्ठा हैं, ये नहीं कि यहाँ पे एक है यहाँ पे ऐसे नहीं है। फिर इसके बाद ये जेनेटिक मटेरियल है, राइबोसोम्स है, ये साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन है। इसी के साथ ये जेनेटिक मटेरियल यहाँ पे प्रेजेंट होता है, जिसमें इसके साथ एक प्लास्टिड भी प्रेजेंट होती है bacteria में, जो कि आगे आप अगली क्लासेस में पढ़ेंगे। देन क्लासिफिकेशन क्या होता है bacteria का, तो क्लासिफिकेशन bacteria को हम अलग-अलग खंडों में बांट देते हैं, कैसे, उनके शेप के बेसिस पे। अब इसको अलग-अलग तरीके से bacteria को बांट सकते हैं, शेप के बेसिस पे भी बांट सकते हैं, सेल वॉल के बेसिस पे भी बांट सकते हैं कि whether it is cell wall कैसा है उनका, ग्राम पॉजिटिव होंगे उसके बेसिस पे, ग्राम नेगेटिव होंगे उसके बेसिस पे, न्यूट्रिशन के बेसिस पे होंगे। एक होता है खुद से जो खाना बनाता है वो ऑटोट्रॉफिक, और जो खुद से बनाना, बनाते नहीं है खाना वो हेटेरोट्रॉफिक हो जाएंगे। रेस्पिरेशन के बेसिस पे ये दो हो जाएंगे। क्लासिफिकेशन करना है ना, तो क्लासिफिकेशन किसी भी बेसिस पे हो सकता है। फिर हम एनारोबिक और एरोबिक bacteria भी कह सकते हैं। तो क्लासिफिकेशन कई खंडों में हम इनको बांट सकते हैं अलग-अलग। तो कुछ मेन क्लासिफिकेशन आपको मैं बताऊंगी कि क्या है। तो bacteria शेप के बेसिस पे तो कई सारे हो सकते हैं, बट फोर मेन क्लासिफिकेशन जो है वो होती है। एक होता है कि ये कैसे होते हैं, कोलस शेप यानी कि कोलाई, इसका प्लूरल क्या हो गया, पी एल यू होगा। प्लूरल क्या हो गया इसका, इसका कोलाई यानी, अ, कोकी, कोकी मतलब होता है सर्कुलर इन शेप, यहाँ होगा प्लूरल। तो ये कैसे होते हैं, सर्कुलर इन शेप होते हैं ना, गोल स्फेरिकल, तो स्फेरिकल इन शेप होते हैं। और इसका जो, अ, लेंथ या विड्थ क्या होती है, तो ये 0.5 से 1.5 माइक्रोन मीटर इन डायमीटर होते हैं। सिंगल भी हो सकते हैं, ये इसका क्या हो गया डायमीटर, तो डायमीटर क्या हो सकता है, वैरी कर सकता है। अब ये सिंगल भी हो सकते हैं, तो जब सिंगल स्टेट में एक होता है bacteria, अकेले जब रहता है, तो इसको बोलते हैं micrococcus. This is the micrococcus या नॉर्मल कोकस के नाम से इसको जानते हैं। जब ये डबल फॉर्म में होते हैं तो इसको बोलते हैं डिप्लोकोकस। दो क्या है साथ साथ प्रेजेंट है तो अब इसको बोलेंगे डिप्लोकोकस। अगर ये चेन के फॉर्म में प्रेजेंट है जैसे यहाँ के केस में, तो इसको बोलते हैं स्ट्रेप्टोकोकस, यानी चेन की तरह अरेंज है। अगर चार एक साथ प्रेजेंट है, फोर, तो फोर को क्या बोलते हैं, टेट्राड, तो टेट्राड बोलते हैं इनको जब ये चार एक साथ प्रेजेंट होते हैं। जब ये क्या हो, क्लस्टर में एक साथ प्रेजेंट हो, तब जब ये क्लस्टर में एक साथ प्रेजेंट हो तो इसको क्या बोलेंगे, देखिए ये है, अगर चेन में प्रेजेंट है तो इसको बोलेंगे स्ट्रेप्टोकोकस, अगर क्लस्टर में प्रेजेंट है तो इसको बोलते हैं स्टाइफ-, स्टेफाइलोकोकस। और ये है सरकीना, यानी कि ये फोर, चार आगे चार पीछे, तो क्यूबॉइडल शेप में ऐसे अरेंज हो जाते हैं ये। इसको ऊपर से देखेंगे तो ये ऐसा दिखेगा, ठीक है। और इसके पीछे भी चार हैं, वैसे यही है, इसके पीछे भी चार हैं ऐसे, इसके जस्ट पीछे चार अरेंज हैं, तो एक चार हैं, चार के ऊपर चार ऐसे अरेंज होते हैं। तो इसे जब बस चार होंगे तो टेट्राड, और जब चार के ऊपर चार यानी कि क्यूबॉइडल होंगे तब इसको बोलते हैं सैर्किना। तो ये भी याद रखिएगा, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे, ये पूछ भी देता है एग्जाम में, इसीलिए कि एमसीक्यू में ये क्वेश्चन आ जाते हैं कि स्ट्रेप्टोकोकस बोलते हैं जब ये चेन के फॉर्म में होते हैं, और ये स्टेफाइलोकोकस बोलते हैं जब ये क्लस्टर के फॉर्म में होते हैं bacteria. कौन से bacteria? कोकी bacteria. जब ये सर्कुलर सर्कल शेप के होते हैं तब ये कुछ इस तरीके से दिखते हैं, और अलग-अलग फॉर्म है इनके शेप के बेसिस पे भी कि कितने नंबर में ये प्रेजेंट हैं। देन हम बात करते हैं बैसिलस की। तो इसका प्लूरल होता है बैसिली यानी कि रॉड शेप bacteria. अब ये रॉड शेप bacteria भी अलग-अलग हो सकते हैं। अगर ये थोड़े से सर्कुलर यानी कि ऐसा स्ट्रक्चर है इसको, तो इसको बोलते हैं कोकोबैसिलस, क्योंकि कोकी मतलब सर्कुलर और बैसिलस मतलब लंबा, तो ना बिल्कुल सर्कुलर है ना बिल्कुल लंबा है, इसलिए बोलते हैं इसको कोकोबैसिलस। फिर ये होता है, एक है बैसिलस, नॉर्मल बैसिलस bacteria जो लंबी रॉड शेप्ड होती है वो नॉर्मल बैसिलस। फिर अगर ये दो हैं तो डिप्लोकोकिलस। देन अगर ये जैसे कि स्ट्रेप्टोकोकी था, चेन के फॉर्म में प्रेजेंट था तो उसको बोलते हैं स्ट्रेप्टोकोकी। अब ये लाइन में चेन से प्रेजेंट है और बैसिलस शेप के हैं तो बोलेंगे स्ट्रेप्टोबैसिलस। देन हम पढ़ते हैं कि कहाँ गया, फिर हम इसके बारे में पढ़ेंगे कि पैलिसेड्स हैं। पैलिसेड्स क्या होते हैं? चेन की तरह ऐसे जिग जैग मैनर में प्रेजेंट होते हैं, अटैच होते हैं, तब इसको हम बोलते हैं। जब ये ऐसे प्रेजेंट हैं, एक ऐसे है, दूसरा इससे ऐसे अटैच है, फिर तीसरा इससे ऐसे अटैच है, फिर चौथा इससे ऐसे अटैच है, ऐसे ऐसे अटैच रहते हैं, तब इनको बोलते हैं पैलिसेड्स। इस तरीके से ये बैसिलस भी चार तरीके के होते हैं। बैसिलस रॉड शेप्ड होता है, rod shape, small rod shape structure होता है। इसका रेंज जो होता है 1.5 से 1.5 माइक्रोन मीटर का होता है और 10 से लेकर के 10 माइक्रोन मीटर इन लेंथ होता है। तो दे आर सिंगल भी हो सकते हैं, पेयर्ड भी हो सकते हैं, चेन के फॉर्म में भी हो सकते हैं, जिगजैग पैटर्न में भी अरेंज हो सकते हैं। तो डिपेंडिंग अपॉन कि ये कैसे प्रेजेंट है, मैनर किस मैनर में अरेंज हैं, ये ऐसे अगर कई bacteria एक साथ अरेंज है तो फिर इसको पैलिसेड्स बोलेंगे। अगर चेन के फॉर्म में एक के बाद एक है तो स्ट्रेप्टोबैसिलस बोलेंगे। अगर चेन के फॉर्म में कोकस bacteria एक के बाद एक है तब उसको क्या बोलते हैं? स्ट्रेप्टोकोकस। जैसे कि इस वाले केस में था, जब ये क्लस्टर में है, जब ये चेन के फॉर्म में कोकस bacteria तो स्ट्रेप्टोकोकस, और जब ये बैसिलस है तो बोल रहे हैं स्ट्रेप्टोबैसिलस। इसी तरह से डिप्टो डिप्लोबैसिलस और यहाँ पे क्या था डिप्लोकोकस, ठीक है। इस तरीके से इसका नाम रखा गया है। ये जो टर्म है कोकस वो आगे लग जा रहा है, इसके बाद डिप्लो मतलब दो होता है, स्ट्रेप्टो मतलब चेन होता है, इस तरीके से इसके नाम रखे गए हैं। देन शेप के बेसिस पे हम देखेंगे तो एक होता है विब्रियो। विब्रियो कॉलेराई का नाम सुना होगा। विब्रियो कॉलेराई जो है कॉलेरा है, जो बीमारी कॉलेरा कॉज करती है, वो कैसी होती है? विब्रियो शेप, यानी कि कॉमा शेप्ड होती हैं ये बैक्टीरियाज। कॉमा शेप में कुछ इस तरीके का इनका स्ट्रक्चर होता है और ये थोड़ी से ऐसे मुड़ी होती हैं। जब भी बैसिलस bacteria थोड़े से ऐसे एक साइड से बल्ज आउट हो जाते हैं तब, या कर्व हो जाते हैं तब इनको क्या बोलते हैं, या कोमा शेप के हो जाते हैं तब इनको क्या बोलते हैं? विब्रियो। तो ये देख रहे हो यहाँ से थोड़े बल्ज हो गए हैं, एक साइड से थोड़े बल्ज हो गए हैं और ये कोमा शेप के हो गए हैं, तब इनको बोलते हैं विब्रियो। ये विब्रियो कॉलेराई का डायग्राम है विब्रियो कॉलेराई कुछ इस तरीके से दिखती है अंडर द माइक्रोस्कोप और इसका जो लेंथ है वो 10 माइक्रॉन का है और डायमीटर 1.5 से 1.7 माइक्रॉन मीटर का होता है। माइक्रॉन को ऐसे भी लिखते हैं और मीटर माइक्रॉन मीटर यानी 10 to the power minus six में इसकी साइज़ है, बहुत ही सूक्ष्म है, माइक्रोस्कोप के अंदर ही दिखते हैं। कई बार कुछ इतने छोटे हो जाते हैं कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में ही देखने को मिलते हैं। कुछ कुछ bacteria ही नॉर्मल माइक्रोस्कोप के अंदर देखने को मिलते हैं। देन हम बात करते हैं कि स्पाइरल, स्पाइरलम। जब ये स्पाइरल, स्पाइरल शेप को बोलते हैं ना, जैसे स्क्रू में देखा होगा कि ऐसे जब भी नॉर्मल बैसिलस bacteria स्क्रू की तरह ऐसे मूव हो जाते हैं तो पाँच, तीन से पाँच टन ऐसे ले लेते हैं, तब से या एक से पाँच टन ऐसे ले लेते हैं, तब इसको क्या बोलते हैं, तब इनको बोलते हैं स्पाइरलम ऐसे, ठीक है। ये स्पाइरल शेप के हो जाते हैं, जैसे स्क्रू में देखा होगा ना, स्क्रू में ऐसे ऐसे होता है स्क्रू ड्राइवर, वैसे ये टर्न कर लेते हैं कॉइल की तरह, तब इसको स्पाइरलम बोलते हैं। और कुछ इस तरीके का इनका डायग्राम होता है, ऐसे देखने को मिलते हैं अंडर द माइक्रोस्कोप. फिर एक से पाँच टन अगर ये ले लेते हैं नॉर्मल बैसिलस bacteria, तब इनको इस नाम से जाना जाता है। ये दस से पचास माइक्रॉन मीटर इन क्या होते हैं लेंथ, और डायमीटर इनका पॉइंट फाइव से, डायमीटर मतलब क्या, इतनी विड्थ, तो जीरो पॉइंट फाइव से थ्री माइक्रॉन मीटर की क्या होती है इनकी डायमीटर। इस तरीके से ये चार तरीके के शेप के बेसिस पे क्लासिफाइड होते हैं bacteria. इनके अलावा भी कई शेप के bacteria देखने को मिलते हैं। तो और क्या है, तो मेनली ये क्लासिफाइड तो नहीं है, बट इनके अलावा और भी होते हैं। एक होता है फिलामेंटस। तो फिलामेंटस bacteria कुछ इस तरीके से दिखते हैं, जैसे लगेंगे कि प्लांट्स हैं, तो ऐसे कुछ दिखते हैं, फिलामेंट इनके ऐसे प्रेजेंट होते हैं। इस साइड से भी फिलामेंट अगर निकाल देते हैं तो कुछ इस तरीके से ये फिलामेंटस स्ट्रक्चर जो होता है इनका होता है। देन स्टॉक bacteria भी होते हैं, तो ये स्टॉक की तरह ऐसे अरेंज होते हैं, स्टॉक की तरह अरेंज है तो स्टॉक की तरह दिखेंगे ऐसे, ठीक है, स्टॉक इसके ऊपर ऐसे प्रेजेंट होती है, इसीलिए इनको बोलते हैं स्टॉक शेप। अब बडिंग bacteria भी होते हैं, ये कैसे दिखते हैं, तो ये बड की तरह दिखते हैं। ये नॉर्मल bacteria है, ये ऐसे, इसके ऊपर एक और दिखेगी, ये भी बर्ड की तरह दिखेगी, इसलिए इसको बडिंग bacteria बोलते हैं। तो ये शेप के बेसिस पे अलग-अलग तरीके की होती हैं। तो मेनली ये चार ही थी, कॉमा शेप की हैं, स्पाइरल शेप की हैं, स्फेरिकल या स्फेरिकल शेप की हैं या फिर स्पाइरल शेप की हैं। तो इसके बेसिस पे ये चार तरीके के शेप जो है मेनली इंपॉर्टेंट हैं। देन इसके, इसके बाद एक क्लासिफिकेशन आता है एनारोबिक और एरोबिक bacteria. किस कहाँ पे ये कैसा रेस्पिरेशन कर रही हैं, कैसे सांस ले रही हैं, उसके बेसिस पे वो क्लासिफाइड होते हैं। एक होती है एरोबिक bacteria जो एरोबिक कंडीशन में रह पाती हैं, एरोबिक कंडीशन से मतलब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में सांस लेती हैं और सारा वर्क करती हैं, वो एरोबिक bacteria. और एनारोबिक bacteria जो इन द एब्सेंस ऑफ क्या करें, in the absence of oxygen अपना काम करें और सर्वाइव कर सकें। फिर एक bacteria ऐसी होती है जो अपना खाना एनारोबिक फोटोसिंथेसिस करके प्रिपेयर कर लेती है, जैसे कि नॉस्टॉक और एनाबेना। तो नॉस्टॉक और एनाबेना क्या करते हैं, एच टू एस का यूज़ करके अपना खाना खुद से प्रिपेयर कर लेते हैं, इनकेस उनको खाना नहीं प्रोवाइड होता है तो।
देन एक और क्लासिफिकेशन की हम बात करते हैं तो on the basis of nutrition, तो न्यूट्रिशन के बेसिस पे एक होती है ऑटोट्रॉफिक bacteria, एक होती है हेटेरोट्रॉफिक bacteria. जिससे ऑटोट्रॉफिक bacteria हो गई नॉस्टॉक, N O S, T O C और एनाबेना। तो नॉस्टॉक और एनाबेना एग्जाम्पल है ऑटोट्रॉफिक bacteria के। ऑटोट्रॉफिक, ऑटो मतलब क्या होता है, सेल्फ, खुद से, और ट्रॉफिक मतलब खाना बनाती हैं। तो जो bacteria जैसे कि प्लांट्स अपना खाना खुद से बनाते हैं उन्हें बोलते हैं ऑटोट्रॉफिक, और हेटेरोट्रॉफिक जैसे कि हम लोग अपना खाना प्लांट से लेते हैं या दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करते हैं अपना खाना खाने के लिए, तो उन्हीं को बोलते हैं हेटेरोट्रॉफिक। अब आप बोलोगे कि सर घर पे तो, या मैम आपके घर पे तो क्या है, मम्मा खाना बनाती हैं, बट मम्मा भी तो वो प्लांट से ही खाना को कुक कर रही है ना, वो खाना का सोर्स तो प्लांट है मेन, तो प्लांट आएगा तभी तो उसको कुक करेंगे, या नॉन वेज है या एग है तो वो किसी एनिमल सोर्स से मिल रहा है तभी तो खाना कुक कर पा रहे हैं, तो वो हम लोग क्या हैं, हेटेरोट्रॉफिक हैं। देन ऑटोट्रॉफिक क्या होता है, जो अपना खाना खुद से बना ले। तो food is synthesis from single inorganic, तो इनऑर्गेनिक मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि ये इनऑर्गेनिक मैटर से अपना खाना बना लेते हैं। देन, uh, सी ओ टू और एच टू ओ जो है उसका यूज़ क्या होता है करके अपना खाना बना लेते हैं। Green pigment is necessary, green जो ग्रीन पिगमेंट होता है वो ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन के लिए ज़रूरी होता है, बट bacteria में ज़रूरी नहीं है कि ग्रीन पिगमेंट पाया ही जाए। तो यहाँ होगा green pigment is not really necessary, they can prepare their food by the means of chemicals. ये बैक-, और bacteria की बात हो रही है, प्लांट्स में तो नेसेसरी है। Then food is prepare during day time, तो डे टाइम में ही केमिकल्स के यूज करके ये खाना बनाते हैं। देन हेटेरोट्रॉफिक क्या होता है, ये जो अपना खाना दूसरे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली प्लांट पे इनका खाना डिपेंड करे, इन, या तो ये प्लांट से डायरेक्ट खाना खाएं या किसी ऑर्गेनिज्म को खा रहे हैं जो किसको खा रहा हो, प्लांट को खा के जी रहा हो। तो जैसे कि हम लोग हैं तो हम जैसे किसी को खा रहे हैं, हेन को खा रहे हैं, तो हेन किसको खा रही है, वो तो अल्टीमेटली प्लांट से ही अपना सोर्स ले रही है फूड का। तो इनडायरेक्टली या डायरेक्टली खाना किससे आ रहा है, हमारा प्लांट से आ रहा है, तो उसे बोलते हैं हेटेरोट्रॉफिक। इसमें कोई पिगमेंट नेसेसरी नहीं है बेसिकली, और यहाँ पे भी पिगमेंट नेसेसरी नहीं है, मतलब कि क्लोरोफिलस bacteria हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। Then food can be prepared of, किसी भी टाइम में खाना हम क्या कर सकते हैं, खा सकते हैं, किसी भी टाइम में हमें खाना मिलेगा हम खा सकते हैं और बना भी सकते हैं, ठीक है। फिर on the basis of cell wall, cell wall के बेसिस पे यानी कि बाहर की कवरिंग, सेल वॉल कैसी है उसके बेसिस पे bacteria दो तरीके के होते हैं, एक होती है हमारी ग्राम पॉजिटिव, एक होती है ग्राम निगेटिव bacteria. तो ये क्राइटेरिया दिया है जिसके बेसिस पे हम इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव bacteria में एक डिफरेंस तो मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि ग्राम पॉजिटिव bacteria जो होती हैं वो जल्दी से दवाइयों से क्योर हो सकती हैं, लेकिन ग्राम निगेटिव bacteria जो हैं वो दवाइयों से जल्दी क्योर नहीं होती हैं। तो पहला है कि इनकी जो सेल वॉल है, तो सेल वॉल इनकी सिंगल लेयर्ड होती है या फिर नहीं भी होती है, बहुत थिन होती है। और ये जो है ये क्या होता है, डबल लेयर्ड या ज़्यादा लेयर के होते हैं, यानी एक के ऊपर एक लेयर कोटिंग होती है, इस, इसीलिए ये क्या थे, रेसिस्टेंट थे ना। किससे रेसिस्टेंट थे, एंटीबायोटिक से। लास्ट वाला पॉइंट है कि ये रेसिस्टेंट है, एंटीबायोटिक से जल्दी इनके ऊपर असर नहीं करती है ग्राम निगेटिव bacteria पे।
Then the thickness of the cell wall, तो सेल वॉल की थिकनेस किसकी होती ज़्यादा होती है, तो इसकी थिकनेस ज़्यादा होती है ट्वेंटी से एटी, ट्वेंटी से एटी माइक्रोन मीटर इन क्या नैनोमीटर इन क्या होती है लेंथ, जो विड्थ, सॉरी विड्थ जो है इसकी सेल वॉल की वो ट्वेंटी से एटी होती है और ये एट से टेन ही विड्थ होती है नैनोमीटर में इनकी विड्थ होती है सेल वॉल की, पतली है। देन uh, ये जो थिक लेयर है, क्योंकि ट्वेंटी से एटी है ये, तो ये थिक लेयर है। किसकी थिक लेयर है? पॉली, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि पेप्टाइडोग्लाइकॉन से बनी होती है। और इसके अंदर जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन थी वो किससे बन रही थी, तो वो प्रोटीन से बनी होती है। सेल वॉल के अंदर क्या था, प्लाज्मा मेम्ब्रेन थी ना, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन किससे बनी हुई थी, ये प्रोटीन्स की बनी होती है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है, this is the plasma membrane, जो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन थी जो अलाउ कर रही थी कि झिल्ली की तरह थी, जो अलाउ कर रही थी कि कुछ भी अंदर जाएगा कि नहीं जाएगा या कुछ भी उससे सेल से बाहर निकलेगा कि नहीं निकलेगा। तो ये सेल वॉल जो है वो क्या करती है, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन की तरह काम करती है और ये ग्लाइकोप्रोटीन की बनी है, तो फॉस्फोलिपिड्स की बनी होती है, ठीक है, फॉस्फोलिपिड्स की बनी होती है, यानी कि लिपिड और फॉस्फोरस, फॉस्फोलिपिड्स का क्या होता है, एक स्ट्रक्चर होता है जो कि सेल मेम्ब्रेन की तरह काम करता है और प्रोटीन के साथ मिल करके ये कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनाती हैं। इसके ऊपर जो सेल वॉल होती है वो मैंने बताया था कि पेप्टाइडोग्लाइकॉन की बनी होती है। ये पेप्टो, पेप्टाइडोग्लाइकॉन थिक होता है इसमें और यहाँ पे थिन होता है। थिन है यानी सिंगल लेयर का होगा, यहाँ पे ज़्यादा लेयर्स का हो सकता है, मल्टी लेयर्ड हो सकता है, जैसे टिकोइक एसिड। तो टिकोइक एसिड जो होते हैं ना, ग्राम पॉजिटिव bacteria में एक टिकोइक एसिड की लेयर जो होती है प्रेजेंट होती है और यहाँ पे जो है नहीं प्रेजेंट होती है टिकोइक एसिड। जब भी हम एंटीबायोटिक डालते हैं तो इसमें टिकोइक एसिड प्रेजेंट है, इसी से ये रिएक्ट करता है। तो एंटीबॉडी टिकोइक एसिड्स को डिस्ट्रॉय करके इस, इस bacteria को मार देता है और यहाँ पे टिकोइक एसिड जब है ही नहीं तो इससे रिएक्ट ही नहीं करता है और ये bacteria बची रहती हैं। देन लाइपो पॉलीसैकेराइड्स, तो लाइपो पॉलीसैकेराइड्स यहाँ पे प्रेजेंट नहीं होते हैं, यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। लाइपोपॉलीसैकेराइड्स एक पॉलीसैकेराइड्स की लेयर होती है, मल्टीपल लेयर होती है, उसी को बोलते हैं लाइपोपॉलीसैकेराइड्स, जो यहाँ पे प्रेजेंट होती है ग्राम निगेटिव bacteria में और यहाँ पे एब्सेंट होती है। Then outer membrane, outer membrane जो है ये पॉजिटिव bacteria में प्रेजेंट नहीं होता है, बाहर कोई भी मेम्ब्रेन नहीं होती और यहाँ पे आउटर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, यानी कि निगेटिव bacteria में आउटर मेम्ब्रेन एक प्रेजेंट होती है for their protection. Then lipid content, तो लिपिड कंटेंट जो होता है, lipid content positive gram positive bacteria में बहुत ही लो होता है, बहुत कम मात्रा में लिपिड प्रोटीन होती है। और यहाँ पे जो लिपिड कंटेंट है वो बहुत ज़्यादा, मतलब इसके कंपैरिजन में lipid content gram negative bacteria में ज़्यादा होता है। और लास्ट पॉइंट यही है कि ये रेसिस्टेंट है, ये रेसिस्टेंट है ग्राम निगेटिव bacteria किससे, एंटीबायोटिक से, यानी कि एंटीबायोटिक क्या है, एंटीबायोटिक बाहर से जो हम ड्रग दे रहे हैं bacteria को मारने के लिए, जो दवा खाते हैं वो इसके ऊपर काम करती है और इसके ऊपर, इसके ऊपर काम करती है वो दवा और इसके ऊपर काम नहीं करती है क्योंकि ये रेसिस्टेंस शो करता है टिकोइक एसिड की वजह से। तो टिकोइक एसिड इसमें प्रेजेंट थी तो टिकोइक एसिड जो है इससे रिएक्ट करके इसको ख़त्म कर देता है और ये मर जाती है, और यहाँ पे प्रेजेंट ही नहीं थी टिकोइक एसिड की लेयर, इसलिए ये रेसिस्टेंस शो करता है, यानी कि बचा रहता है हमारे पेनिसिलियम से, मतलब पेनिसिलिन से। पेनिसिलियम क्या है, एक फंजाई है जिससे पेनिसिलिन bacteria यानी कि एंटीबायोटिक बनाया गया है, उससे ये रेसिस्टेंस शो करती हैं ग्राम निगेटिव bacteria.
तो इसी के साथ क्लासिफिकेशन खत्म होता है। हम मूव करते हैं हम कि क्या इन्फेक्शन डिजीज bacteria call कॉज करते हैं। अब पहला है टाइफाइड। तो टाइफाइड जो है वो क्या होता है, सैल्मोनेला टाइफी नामक bacteria से होता है। सैल्मोनेला टाइफी टाइफाइड कॉज करती है। टाइफाइड कंटामिनेटेड फूड या वाटर को इंटेक करने से हो जाता है। इसमें क्या होता है, डायरिया हो जाता है, वॉमिटिंग होती है, बहुत ही वीकनेस आ जाती है बॉडी में, फीवर्स आते हैं, 100 डिग्री तक बुखार चला जाता है। और इसमें इंटेस्टाइन में क्या होता है, अगर ज़्यादा सीरियस स्टेज पे चला गया तो इंटेस्टाइन में होल्स क्रिएट हो जाते हैं और होल्स क्रिएट होने के बाद क्या होता है कि पर्सन की डेथ हो जाती है। तो टाइफाइड सीरियस हो सकता है अगर इसका सही से इलाज ना कराया जा सके तो। अब आप किसी पर्सन को सुनते होंगे कि इसको हर साल क्या हो जा रहा है, टाइफाइड का इन्फेक्शन हो जा रहा है, बार बार हर साल इसी महीने में इसको टाइफाइड हो जा रहा है। तो ये bacteria क्या होती है, इनर्ट कंडीशन में चली जाती हैं जब इनका फेवरेबल कंडीशन नहीं रहता है तो, और जैसे ही इनका फेवरेबल कंडीशन आता है वापस से उसके बॉडी में एक्टिव हो जाती हैं। ऐसा तब हो सकता है कि आप प्रॉपर डोज कंप्लीट नहीं कर रहे हो। कुछ डॉक्टर क्या करते हैं कि झूठ बोल देते हैं पेशेंट्स को कि हाँ आपका क्या हो गया है, कोर्स कंप्लीट हो गया है, बट कोर्स नहीं कंप्लीट करते हैं। और क्या होता है अगले साल ताकि पर्सन फिर बीमार पड़े तो फिर से वो इलाज कराने आए, तो इस वजह से क्या होता है साइकिल रिपीट होती रहती है और उस पर्सन को बार बार, या तो क्या होता है कई बार ये इनर्ट कंडीशन में चल जाते हैं और ये बार बार ये डिजीज़ होती रहती है। सल्मोनेला टाइफी जो है कंटामिनेटेड फूड या वाटर से हो जाता है, बाहर लोग गोलगप्पे कचौड़ियाँ खाते हैं और बीमारी ये लेकर के चले आते हैं टाइफाइड। देन हमारा कॉलेरा, तो कॉलेरा विब्रियो कॉलेरी से होता है, ये कोमा शेप होती हैं ये बैक्टीरियाज। और ये कॉलेरा क्या होता है, इसमें भी डायरिया हो जाता है। डायरिया के साथ साथ क्या होता है कि डिहाइड्रेशन हो जाता है, पानी की कमी हो जाती है बॉडी में, इतना ज़्यादा पेट खराब हो जाता है और बहुत ही वीकनेस हो जाती है पर्सन को, फीवर रहता है। इस बीमारी में क्या होता है पर्सन, इसमें भी अगर इलाज प्रॉपर नहीं कराया गया तो इसमें भी पर्सन की डेथ हो जाती है। बट आज के टाइम में मेडिकल साइंस इतनी एक्सपर्ट हो गई है कि हर बीमारी का इलाज आ गया है। स्टार्टिंग में जब ये आया था इसका इलाज नहीं था और बहुत लोग इससे मरे थे। तो कॉलेरा जो है वो भी एक समय पे ए, इस समय पे जैसे स्टार्टिंग में जब ये आया था तो हमारे जो कोरोना है उसी की तरह ये हजार्डियस साबित हुआ था, बहुत लोगों की जान गई थी इस बीमारी की वजह से। देन हमारा टेटनस, तो टेटनस से आप सभी परिचित होंगे, किसी ना एक, एक टाइम में एक लाइफ में एक बार तो आप लोगों ने कम से कम इंजेक्शन लगवा ही ली होगी टेटनस की। तो ये इंजेक्शन जो होता है इसमें क्या डालते हैं हम, एंटीबायोटिक्स डालते हैं जो इस टेटनस के bacteria के खिलाफ क्या करता है, फाइट करता है। तो कौन है, क्लोस्ट्रीडियम टेटनी। तो क्लोस्ट्रीडियम टेटनी जो है bacteria, ये क्या करता है, कहीं हर जगह पाया जाता है, कहीं भी आप हो वहाँ पे ये मिलेगा ही। बाथरूम में हुए या सॉइल में है, जहाँ साफ़ सुथरी जगह है वहाँ तो कम चांसेस है, बट रस्ट जहाँ लगा हुआ है, जैसे कहते हैं कि लोहा था जंग लगा हुआ उससे कट गया तो हो जाता है, वहाँ पे पाई जाती है। मिट्टी में सॉइल में आप गिर गए छिल गया तो टेटनस की इंजेक्शन लगाते हैं, रोड पर गिर गए छिल गया या बाथरूम में गिर गया किसी चीज़ से तो आप एक बार को लगा लेते हैं इस इंजेक्शन को बचने के लिए। और 24 घंटे में इंजेक्शन नहीं लगाते हैं तो क्या हो जाता है, लॉक जॉ की बीमारी के नाम से भी टेटनस को जाना जाता है। यानी कि जॉ और बाकी मसल्स का जो मूवमेंट होता है उसमें स्पैन कॉन्ट्रैक्शन होता है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है और मूवमेंट करने में दर्द होता है, सांस लेने में तकलीफ होती है।
और एट लास्ट ब्रीदिंग, पूरी बॉडी अकड़ जाती है और पड़े रहते हो, और at last breathing problem, breathing मतलब सांस नहीं आती है, उसकी वजह से डेथ हो जाती है। देन एक बार को अगर हो गया ये टेटनस, अगर इंजेक्शन नहीं लगाया टाइम से, तो फिर इसका कोई इलाज अभी तक ढूंढा नहीं जा चुका है, जाया जा, अभी तक ढूंढा नहीं गया है। देन निमोनिया, तो निमोनिया भी क्या होती है, ये एक बीमारी होती है, छोटे बच्चे बहुत ज़्यादा इससे वल्नरेबल हैं, छोटे बच्चों को ज़्यादातर ये बीमारी हो जाती है। इसमें स्ट्रेप्टोकोकस निमोनियाई नामक एक bacteria के कारण ये होता है। ये क्या है, लंग्स रिलेटेड प्रॉब्लम है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो जाती है बच्चों को, पूरे पानी में ब्रोंकिया, जो अंदर ब्रोंकियोल्स हैं, एल्वियोलाई है, उसमें पानी भर जाता है, पस हो जाता है, जिसके कारण सांस लेने में उसको दिक्कत होती है और ब्रीदिंग प्रॉब्लम के मतलब सांस ना आने की वजह से पर्सन की डेथ हो जाती है। देन हमारा ट्यूबरकुलोसिस, टीबी, तो ये बीमारी तो इससे आप सभी परिचित ही होंगे, इसका ऐड भी आता है कि प्रॉपर इसकी टाइम से टाइम दवाई कराते रहिए, नहीं तो बहुत ही प्रॉब्लम होती है। और ये जो टीबी है ट्यूबरकुलोसिस, ये किससे होता है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस यानी ट्यूबरकुलोसिस से होता है। इसी स्पीशीज़ के नाम पे ये bacteria, इसका नाम रखा गया है ट्यूबरकुलोसिस। ये जो bacteria है ये क्या कॉज करती है, ये भी लंग्स रिलेटेड बीमारी कॉज करती है, सांस लेने में दिक्कत हो जाती है और क्या होता है कि खांसी के साथ खांसी आती है। जब भी कहते हैं कि दो, दो हफ्तों से ज़्यादा आपको खांसी आ रही है, सूखी खांसी आ रही है, तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। और क्या होता है, धीरे धीरे लंग्स में क्या होते हैं, खून जो है वो सैक्स में जमने लगते हैं और वो खांसी के साथ बाहर निकलता है। तो इसमें क्या होता है कि पर्सन का पूरी जो लंग्स जो हैं वो अच्छे तरीके से डैमेज हो जाता है और एट लास्ट पर्सन की डेथ हो जाती है अगर सही प्रिकॉशंस और प्रिवेंशन और क्योर नहीं ले रहे हैं तो। तो इन सब बीमारी का हम कहते हैं हमेशा prevention is better than cure, तो इन सब बीमारी से आप बच सकते हैं, आप जागरूक रह करके इन सब बीमारियों से बच सकते हैं। तो इसी के साथ आपका bacteria टॉपिक भी खत्म होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के साथ। टिल देन पढ़ाई करते रहिए। Thank you.